का पैसा वापस दो, वापस दो, वापस दो। केजरीवाल हाय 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 हाय। निगम का तेरह हजार करोड़ जारी करो, जारी करो, जारी करो।
सड़क से संसद तक, ये आपने किताबों में ज़रूर पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आज दिल्ली की सड़कों पर घूम लीजिए, क्योंकि 280 जगहों पर आज आपको लोकतंत्र की खूबसूरती यानी कि प्रोटेस्ट देखने को मिलेंगे। ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं दो सरकारों के बीच के कन्फ्लिक्ट्स के कारण। निगम में बैठी भाजपा दिल्ली सरकार पर, जिस पर आम आदमी पार्टी काबिज है, उस पर आरोप लगा रही है कि इन्होंने इनका तेरह हज़ार करोड़ रुपया नहीं दिया। मैं आपको बता दूं कि इतने पैसे होते हैं भारत में, इतने पैसे सरकारों के पास जमा होते हैं और इन पैसों से सरकार हमारे लिए व्यवस्थाएं करती हैं। जब ये पैसे नहीं होंगे तो पक्की बात है कि व्यवस्थाओं में कमी आएंगी। ऐसा हुआ है। आपको पिछले छः महीनों से हम खबरें दिखा रहे हैं जिसमें एमसीडी के एम्प्लॉयज़ लगातार हड़ताल पर रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं सागरपुर में और सागरपुर से निगम पार्षद और एजुकेशन डिपार्टमेंट एसडीएमसी के चेयरपर्सन mukesh suryan मेरे साथ हैं। मुकेश जी, सिस्टमेटिक वे से प्रदर्शन का ये चौथा चरण, फिर भी कोई हल नहीं। आज के उपवास से क्या आपको लगता है कि सरकार थोड़ी सी भी बात आपकी सुनेगी?
देखिए, आप लगातार हमारे प्रयास देख ही रहे हैं और आपके चैनल के माध्यम से तो हम बार बार लोगों को लोगों को भी बता रहे हैं। हम निगम से केजरीवाल जी के घर तक कई बार गए हैं। हमने पत्राचार किया, हमने टेलीफोन के माध्यम से कोशिश करी, हमने मीटिंग के माध्यम से कोशिश की, लेकिन ये मुख्यमंत्री हमेशा अराजकता फैलाते हैं। और आज सबसे बड़ी विपदा शिक्षा पे आ गई है। आपको आपने देखा भी होगा कि निगम में हमारे पास जो पिछले 18 से 20 साल से कॉन्ट्रैक्ट टीचर काम कर रहे थे, जिनकी सैलरी 35 से बयालीस हज़ार रुपये तक होती है, पैसा ना होने के कारण हम चार सौ तिरपन टीचर्स को ज्वाइन नहीं करा पा रहे हैं। उसका सीधा सीधा जो मैसेज है कि हमारे पास पैसे का अभाव है। हमने केजरीवाल जी को कई बार पत्र लिखा, मैंने फाइलें भिजवाई, बार बार हमने चिट्ठी लिखी कमिश्नर साहब, लेकिन केजरीवाल जी जो जिसको जिसके लिए दिल्ली को बार बार गुमराह करे कि मैंने शिक्षा में दिल्ली को बदल दिया, मैंने वर्ल्ड क्लास स्तर की एजुकेशन दे दी, आज वो उस शिक्षा को भी मारने में लगे हुए हैं। डेवलपमेंट का फंड नहीं दे रहे हैं, सैलरीज का पैसा नहीं दे रहे हैं, जो ग्रांट एड आनी चाहिए वो नहीं दे रहे हैं, कोई नया स्कीम हम लेके आते हैं उसको लागू नहीं करते। इवन जो एमसीडी के अधिकार हैं, जबकि उनको लेने का अधिकार नहीं है, उनमें भी वो हस्तक्षेप करके उनको हनन करने की कोशिश करते हैं। दूसरा, एक तरफ आप कहते हैं कि हम दिल्ली को वर्ल्ड क्लास शहर बनाएंगे और वर्ल्ड क्लास शहर में जो सिविक बॉडीज़ हैं उनको आप मारने का काम कर रहे हैं। किसी भी राज्य को चलाने के लिए या कोई भी निगम अगर किसी राज्य में काम करता है और निगम पे कोई भी आपत्ति आती है आर्थिक स्थिति को लेकर, तो उस राज्य सरकार की नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि निगम को सुचारू रूप से चलाए। छः हज़ार छः सौ चालीस करोड़ रुपये आप उत्तरी दिल्ली नगर निगम का देना आपने, टू नाइन सिक्स जीरो करोड़ रुपए आपने ईस्ट दिल्ली नगर निगम का देना है, थ्री सिक्स फोर जीरो आपने साउथ दिल्ली नगर निगम का देना है।
उसके बावजूद भी जो हमारी बहनें और हमारे भाई, हमारे पार्षद साथी जो आपके घर मिलने गए थे, आपने मिलने से मना कर दिया, वो आपके वहाँ घर के बाहर आके धरने पे बैठे हैं। आप उनसे मिलने का समय नहीं है। एक तरफ आप कहते हैं कि मैं दिल्ली का मालिक हूँ, सदन के अंदर कहते हैं आप, आज उस मालिक से 11 दिन से लगातार दिल्ली के जनसेवक मिलने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे आग्रह कर रहे हैं, लेकिन मालिक को बिल्कुल फुर्सत नहीं है मिलने के लिए। आप पिछले दरवाजे से बाहर निकलना शुरू कर दिया। डेली कार्यक्रम में जाते हैं, डेली मीटिंगें करते हैं, डेली शाम को होटल्स में जाते हैं, गाजर का हलवा खाते हैं, खूब अपनी लाइफ को एंजॉय करें। लेकिन जो दिल्ली के जनसेवक हैं, जो दिल्ली को साजने का, संवारने का, सुधारने का काम करते हैं, जो आज अगर आप मुझे देखिए, हम आज की डेट में हम लोग आर्थिक संकट से गुजर रहे हैं और मुझे लगता है कि आने वाले समय में और बुरे हालात होने वाले हैं। जब ये सड़क,
सर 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 एक बात बताइए, आपने नॉर्थ दिल्ली एमसीडी की बात की, बहुत बड़ा रकम बकाया है, तो नॉर्थ दिल्ली एमसीडी ने 2500 करोड़ रुपए का कर्जा क्यों माफ कर दिया जो साउथ दिल्ली पर था? यह आरोप लगा रही है आम आदमी पार्टी आप पर।
देखिए, ये जो पार्टी है इसके पास कोई तथ्य नहीं होते, ये आरोप लगाते हैं। अब ये हमारी जो मांग है उसको झुटलाने के लिए हमारे ऊपर अन्यथा आरोप लगा रहे हैं, कभी किसी रूप में लगाते हैं, कभी किसी रूप में लगाते हैं। रोज़ इनके प्रदेश के प्रवक्ता कॉन्फ्रेंस करते हैं भारतीय जनता पार्टी शासित नगर निगम के खिलाफ, तथ्य इनके पास कोई होते नहीं। इस आरोप पे हमारे छैल बिहारी जी ने मुख्यमंत्री केजरीवाल पे, उनके प्रवक्ता पे, माननीय सत्येंद्र जैन पे हमने आज ही कल केस दायर कर दिया है।
अच्छा, एक चीज़ और बताइए, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि वो मुद्दे की भटकाने की बात कर रहे हैं, वैसा ही तो आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि किसान आंदोलनों में चूंकि आम आदमी पार्टी ने समर्थन दे दिया तो पिछले 11 दिन से आप आम आदमी पार्टी को रोकने के लिए और किसान आंदोलन से ध्यान भटकाने के लिए कार्य कर रहे हैं।
सर, पहले वो अपने किसान तो संभाले दिल्ली के, जो पराली से खाद बनाने की मशीन लाए थे, जो केमिकल थे, वो ना मशीन मिल रही, ना केमिकल मिल रहा, ना वो खाद बन रही है। आज आप जाके पूसा में एक झूठा नाटक करते हैं, एक केमिकल लेकर के उसकी पराली जगह कहते हैं खाद बना दी। ये वो मुख्यमंत्री है जिनने जिसने दिल्ली से दिल्ली के किसानों का दर्जा छीना। दिल्ली में किसान नहीं है, आपको मालूम हो, आपकी जानकारी के लिए। दिल्ली से अगर किसी ने खेती को ख़त्म किया है, दिल्ली से अगर किसी ने किसान के अधिकारों को ख़त्म किया है, तो केजरीवाल सरकार ने किया है। तो उनको तो बोलने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं किसानों के लिए। जिस प्रदेश ने, जिस मुख्यमंत्री ने अपने किसान ख़त्म कर दिए हों, वो किसानों की बात करने का मुझे लगता नहीं उनको करनी चाहिए, और उनके पास कोई आधार भी नहीं किसानों के हित की बात करने का चाहिए। वो पंजाब की बात करते हैं, वो यूपी की बात करते हैं, वो पहले अपनी दिल्ली की तो बात करें, जिसकी जिम्मेदारी जनता ने आपको दी है, पहले उसको संभालिए। आप दूसरे की थाली में झांकने का काम करें, आपकी अपनी थाली खाली डपली बज रही है।
संघवाद के अंदर एक चीज़ होती है फेडरलिज्म के अंदर कि दो सरकारों के बीच में आमतौर पर कन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं, लेकिन तब बुरा होता है जब दो सरकारों का कन्फ्लिक्ट दो पॉलिटिकल पार्टीज के कन्फ्लिक्ट के रूप में सामने आता है। लड़ाई तो निगम की थी दिल्ली सरकार से, भारतीय जनता पार्टी इसमें इन्वॉल्व क्यों हो गई? आप मंडल अध्यक्ष हैं इसलिए मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ।
भारतीय जनता पार्टी निगम में हमारी सरकार है और हमारी लड़ाई कोई राजनीतिक लड़ाई नहीं है।
जी,
हमारी लड़ाई है उन बच्चों के लिए जिनके लिए मिड डे मील का खाना अगर आता था उस पैसे से आता था, उन कर्मचारियों के लिए, सफाई कर्मचारियों के लिए है जिनकी वेतन इस पैसे से जानी है, उन लोगों के लिए है डिस्पेंसरी की दवाई इस पैसे से आनी है, पार्क का रखरखाव कैसे होगा, साफ सफाई कैसे होगी, ये चिंता करते हुए भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता अपने निगम में बैठे हमारे पार्षदों के साथ कंधे से कंधा मिलाने को तैयार है और साथ चलेगा। जब तक ये पैसा निगम को वापस नहीं आएगा, इस लड़ाई को हम जारी रखेंगे।
जिस तरीके से हम बार-बार आपको बताते आए हैं, दोबारा बता देते हैं कि दिल्ली में ये जंग लंबी चलने वाली है। लोकतंत्र के अंदर लोग अपनी बातें रखते हैं, बात रखने का अलग-अलग तरीका होता है। बुरा तब लगता है जब आप किसी चीज़ का पहले समर्थन करें और बाद में उस चीज़ के खिलाफ खड़े हो जाएं। ये केजरीवाल पे भी लागू होती है और भारतीय जनता पार्टी पे भी। जिस धरने का सहारा लेके वो दिल्ली की गद्दी पर विराजमान हुए, अरविंद केजरीवाल को कम से कम नैतिक रूप से थी सही, लेकिन आम आदमी पार्टी के उन नेताओं से मिलना ज़रूर चाहिए जो 11 दिनों से इतनी ठंड में उनके घर के बाहर बैठे हैं। कैमरे के पीछे हैं रोहित, मेरा नाम है प्रभात, आप देख रहे हैं Nation Live. दिन भर हम आपको लगातार निगम के जो प्रदर्शन है उसकी अपडेट्स दिखाते आ रहे हैं, आगे भी दिखाते रहेंगे।